वेलकम बैक दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों हम फॉन्ट के साइज की। दोस्तों फॉन्ट के साइज की स्पेसिफिक हम बात नहीं कर रहे हैं, हम ओवरऑल साइज की बात कर रहे हैं दोस्तों। जैसे कि यहाँ पे डेस्कटॉप पे मेरे इतने सारे आइकॉन हैं, मैं चाहता हूँ कि इसका साइज थोड़ा सा बड़ा हो, तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ दोस्तों? मुझे सेटिंग में कहीं ना कहीं जाना पड़ेगा। एक और बार दोस्तों यहाँ पे भी हमारे ये जो फॉन्ट है वो डिस्प्ले पे है, हम कोई भी डेटा शो करेंगे तो वो भी डिस्प्ले पे होगा। फॉर एग्जांपल दोस्तों मैं कोई फोल्डर ओपन करता हूँ, यहाँ पे मैंने एक रैंडम फोल्डर ओपन कर लिया है, तो ये भी मेरे डिस्प्ले पे ओपन हुआ है दोस्तों। तो इसके लिए भी दोस्तों डेफिनेटली हमको डिस्प्ले सेटिंग में ही जाना होगा। अब डिस्प्ले सेटिंग में कैसे जाते हैं दोस्तों, मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको बताया है। आपको सिंपली राइट क्लिक करना है अपने डेस्कटॉप के ऊपर, यहाँ पे आपको डिस्प्ले सेटिंग का मिल जाता है ऑप्शन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आप नीचे स्लाइड डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा दोस्तों change the size of text, apps and other item. यहाँ पे 100% है जो रिकमेंडेड है, लेकिन अगर मैं चाहूँ तो इसे 125% तक एक्सटेंड कर सकता हूँ। 125% एक्सटेंड करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरा जो फॉन्ट के साइज थे, जो टेक्स्ट है वो बड़ा हो चुका है। यहाँ पे जो मेरा विंडो एक ओपन हुई थी, सेटिंग का जो पेज ओपन हुआ था वो भी बहुत बड़ा हो चुका है। यहाँ पे जो मेरे आइकॉन थे वो भी दोस्तों बहुत बड़े हो चुके हैं। तो चलिए दोस्तों हम वापस से इसे 100% कर देते हैं। इतना बड़ा है हम एडजस्ट नहीं कर पा रहे हैं, हमें थोड़ा अजीब लग रहा है। हमने वापस 100% कर लिया। लेकिन अगर आपकी जो डिस्प्ले है, आपका जो computer का मॉनिटर है वो बड़ा है, मतलब 24 या 28 या 30 इंच का है, तो आप सिंपली उसे 125% पे कर सकते हैं ताकि आपको बड़ा दिखे। वरना जो ओवर एज पीपल होते हैं दोस्तों वो अच्छे से रीड नहीं कर पाते हैं, तो सिंपली मैक्सिमम वही इसे 125 पे रखते हैं ताकि जो भी उनको टेक्स्ट दिख रहा हो उसे वो रीड कर पाएँ, या फिर कोई भी उनके जो एप्लीकेशन के आइकॉन हो तो वो थोड़े बड़े हो जाते हैं तो उनको आसानी से देखने में समझ में आ जाते हैं कि ये किस चीज़ का आइकॉन है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको पता चला हो कि कैसे आप किसी भी टेक्स्ट का, ऐप्स का या किसी अदर आइटम का साइज बड़ा कर सकते हैं। हम मिलते हैं दोस्तों आपसे अपनी अगली Class में।